ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। आज 5 फरवरी का अव्यक्त महावाक्य है। रिवाइज डेट 1993 दिसंबर की मुरली है। एकाग्रता की शक्ति से दृढ़ता द्वारा सहज सफलता की प्राप्ति। एकाग्रता की शक्ति से दृढ़ता द्वारा सहज सफलता की प्राप्ति। आज ब्राह्मण संसार के रचता अपने चारों ओर के ब्राह्मण परिवार को देख हर्षित होते हैं। ये छोटा सा न्यारा और अति प्यारा अलौकिक ब्राह्मण संसार है। हम्म, अलौकिक ब्राह्मण संसार है। सारे ड्रामा में अति श्रेष्ठ संसार है, क्योंकि ब्राह्मण संसार की हर गतिविधि न्यारी और विशेष है। इस ब्राह्मण संसार में ब्राह्मण आत्माएं भी विश्व में से विशेष आत्माएं हैं। हाँ, जो ब्राह्मण संसार, जो इस संगम युग में हम जो भी बाबा के बच्चे हैं, हाँ, इसमें भी फिर ब्राह्मण आत्माएं जो विश्व में विशेष आत्माएं हैं, इसलिए ही ये विशेष आत्माओं का संसार है। हर ब्राह्मण आत्मा की श्रेष्ठ वृत्ति, श्रेष्ठ दृष्टि, श्रेष्ठ कृति विश्व की सर्व आत्माओं के लिए श्रेष्ठ बनाने के निमित्त है। श्रेष्ठ बनाने के निमित्त है। हर आत्मा के ऊपर ये विशेष जिम्मेवारी है, तो हर एक अपने इस जिम्मेवारी को अनुभव करते हो। हम्म, बाबा पूछते हैं कि आप विशेष आत्माएं हो तो विशेष जिम्मेवारी भी है, क्या उस विशेष जिम्मेवारी को पूरी करते हो? कितनी बड़ी जिम्मेवारी है हम्म? सारे विश्व परिवर्तन की, हम्म? सारे विश्व परिवर्तन की जिम्मेवारी है। न सिर्फ आत्माओं का परिवर्तन करते हो, लेकिन प्रकृति का भी परिवर्तन करते हो। ये स्मृति सदा रहे, इसमें नंबरवार है। सभी ब्राह्मण आत्माओं के अंदर संकल्प सदा रहता है कि हम विशेष आत्मा नंबर वन बने, लेकिन संकल्प और कर्म में अंतर पड़ जाता है। हम्म? संकल्प तो है सबको नंबर वन बनना है, लेकिन संकल्प और कर्म में अंतर आता है। संकल्प बहुत श्रेष्ठ कर रहे हैं और कर्म कर्म श्रेष्ठ नहीं कर पा रहे हैं। इसका कारण क्या है?
कर्म में समय सदा, हम्म, कर्म के समय सदा अपनी स्मृति को अनुभवी स्थिति में नहीं लाते। हम्म, कर्म के सदा समय अपनी स्थिति, हम्म, अपनी स्थिति जो है स्मृति में नहीं रहती। इस कारण हम कर्म और संकल्प में अंतर लाते हैं। सुनना जानना ये दोनों याद रहता है, लेकिन स्वयं को स्थिति में मान कर चलना, इसमें मेजॉरिटी कभी अनुभवी कभी सिर्फ मानने जानने वाले बन जाते हैं। हम्म, देखो, करने वाले होकर भी जानने मानने हम्म, वाले बन जाते हैं। इस अनुभव को बढ़ाने के लिए दो बातों के विशेष महत्व को जानो। इस अनुभव को अगर बढ़ाना है हमें तो उसके लिए हमें विशेष महत्व को जानना पड़ेगा। एक स्वयं के महत्व को, दूसरा समय के महत्व को स्वयं के प्रति बहुत जानते हो। हम्म, स्वयं के प्रति बहुत जानते हो। अगर किसी से भी पूछेंगे कि आप कौन सी आत्मा हो, वह अपने से भी पूछेंगे कि मैं कौन हूँ, तो कितनी बातें स्मृति में आएंगी, कितनी बातें आएंगी। एक मिनट के अंदर अपने कितने स्वमान याद आ जाते हैं, आते हैं स्वमान, हम्म? स्वमान याद आ जाते हैं, एक मिनट में कितने याद आते हैं। हम्म? कई बच्चे कहते हैं बहुत याद आते हैं। हम्म? तो कितनी लंबी लिस्ट है स्वयं के महत्व की, तो जानने में तो बहुत होशियार हो। हम्म? स्वयं का मतलब स्वयं का स्वमान, कि बाबा ने हमें खुद के लिए क्या-क्या स्वमान दिया। हम्म? कि बाबा कभी कहते तुम श्रेष्ठ आत्मा हो, तुम महान आत्मा हो, तुम विशेष आत्मा हो, हाँ, तुम शांत स्वरूप हो, तुम प्रेम स्वरूप हो, तुम आनंद स्वरूप हो। कितने सारे स्वमान हैं। तो सभी होशियार हो ना। हम्म? फिर अनुभव करने में अंतर क्यों पड़ जाता है? बाबा कहते हैं इतने सारे स्वमान हैं, याद करते हो, कभी भूल जाते हो। हाँ, तो बाबा ने कहा फर्क क्यों पड़ा, अंतर क्यों पड़ा? क्योंकि समय पर उस स्थिति की सीट पर सेट नहीं होते हो। समय पर उस स्थिति की सीट पर सेट नहीं होते। अगर सीट पर सेट है तो कोई भी, चाहे कमज़ोर संस्कार है, चाहे कोई आत्माएं, चाहे प्रकृति, चाहे किसी भी प्रकार की रॉयल माया अपसेट नहीं कर सकती। हम्म?
अगर हम सीट पर सेट हैं तो ये कमज़ोर संस्कार, हाँ, या कोई आत्मा, व्यक्ति या प्रकृति, ये हमें अपसेट नहीं कर सकती हैं। जैसे शरीर के रूप में भी बहुत आत्माओं को एक सीट पर व स्थान पर एकाग्र होकर बैठने का अभ्यास नहीं होता तो वह क्या करेगा? क्या करेगा? हिलता रहेगा। हाँ? अगर एक व्यक्ति को कहे कि भाई अभी आप थोड़ी देर वेट करो, बैठो और हम अभी आते हैं, तो जो हमने पाँच दस मिनट बीस मिनट जितना भी बिठाया उतने में वो कितना हिलेगा, कितनी बार क्या-क्या करेगा, हिलता रहेगा ना। ऐसे मन और बुद्धि को किसी भी अनुभव के सीट पर सेट होना नहीं आता तो अभी अभी सेट होगा, अभी अभी अपसेट होगा। अभी अभी माइंड सेट है और अभी अभी अपसेट हो गया। शरीर को बिठाने के लिए स्थूल स्थान होता है और मन बुद्धि को बिठाने के लिए श्रेष्ठ स्थितियों का स्थान है, श्रेष्ठ स्थितियों का स्थान है। तो बाप दादा बच्चों का यह खेल देखते रहते हैं, अभी अभी अच्छी स्थिति के अनुभव में स्थित होते हैं और अभी अभी अपने स्थिति से हलचल में आ जाते हैं। हम्म? अभी अभी अच्छी स्थिति के अनुभव में स्थित होते और अभी अभी अपनी स्थिति से हलचल में आ जाते हैं। जैसे छोटे बच्चे चंचल होते तो एक स्थान पर ज़्यादा समय टिक नहीं सकते। हम्म? चंचल जो होते हैं बच्चे वो ज़्यादा समय एक जगह टिक नहीं पाते हैं, हिलते रहते हैं, कभी उछल कूद। हाँ? बच्चों के कितने शरारतें होते हैं। तो कई बच्चे बचपन का खेल बहुत करते हैं। हम्म? ज्ञान में आने के बाद बाबा के बच्चे भी जब मन बुद्धि स्थिर नहीं है तो बुद्धि और मन कहीं कहीं चली जाती है। अभी अभी देखेंगे बहुत एकाग्र हैं और अभी अभी एकाग्रता के बजाय भिन्न भिन्न स्थितियों में भटकते रहेंगे, भिन्न भिन्न स्थिति। तो इस समय विशेष अटेंशन चाहिए, मन और बुद्धि की सदा एकाग्रता हो, हाँ? सदा एकाग्रता, कभी कभी नहीं। हम्म? मन बुद्धि की सदा एकाग्रता चाहिए।
एकाग्रता की शक्ति सहज निर्विघ्न बना देती है। हम्म, एकाग्रता की शक्ति जो है हमें सहज निर्विघ्न बनाती है, मेहनत करने की आवश्यकता ही नहीं। एकाग्रता की शक्ति स्वतः एक बाप दूसरा न कोई, ये अनुभूति सदा कराती। हम्म, ये पॉइंट लिखिए। आज बाबा एकाग्रता की शक्ति को बढ़ाने की विधि, हम्म, बढ़ाने की विधि बता रहे हैं और उसकी विशेषताएं बता रहे हैं। हम्म, तो एकाग्रता की शक्ति स्वतः एक बाप दूसरा न कोई, ये अनुभूति सदा कराती है। एकाग्रता की शक्ति सहज एक रस स्थिति बनाती है। हम्म, देखो एकाग्रता, अगर एक बाबा से हमारी प्रीत है, लगन है, तो मन बुद्धि में बाबा याद आएगा, फोकस बाबा पे रहेगा, बाबा की मुरली पर, बाबा की श्रीमत पर रहेगा। अगर वो आत्मा व्यक्ति से जुड़ा है, ज्ञान में तो चल रहा है लेकिन व्यक्ति से जुड़ा है, तो उसको बार-बार हाँ उस व्यक्ति के प्रभाव में रहेगा। वो क्या कर रहा है, हम्म? अभी क्या कर रहे हैं, अभी क्या कर रहे हैं, मन बुद्धि उसी तरफ बार-बार भागती है। तो एकाग्रता की शक्ति सदा सर्वप्रति एक ही कल्याण की वृत्ति सहज बनाती है। एकाग्रता की शक्ति सर्वप्रति भाई भाई की दृष्टि स्वतः बना देती है। भाई भाई की दृष्टि, हाँ? एकाग्रता की शक्ति हर आत्मा के संबंध में स्नेह, सम्मान, स्वमान के कर्म सहज अनुभव कराती है, क्योंकि मन एकाग्र है। हाँ? जब बाबा से एकाग्र है मन तो स्नेह बाबा से लेगा। जब बाबा से स्नेह लिया तो फिर स्नेह, हाँ, स्नेह दूसरों को भी देगा, सम्मान भी देगा और स्वमान में भी रहेगा। तो अभी क्या करना है, क्या टेंशन देना है? एकाग्रता। क्या टेंशन देना है? एकाग्रता। एकाग्रता स्थित होते हो, अनुभव भी करते हो, लेकिन एकाग्र अनुभव ही नहीं होते। हम्म? एकाग्र अनुभव ही नहीं होते। कभी श्रेष्ठ अनुभव में, कभी मध्यम, कभी साधारण, तीनों में चक्कर लगाते रहते हैं। हम्म? अभी अभी अच्छा योग, अभी अभी फिर थोड़ा सा कम, फिर साधारण, हाँ? फिर थोड़ी मेहनत की, फिर अच्छा। तो ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है। इतना समर्थ बनो जो मन बुद्धि सदा सदा आपके ऑर्डर में रहे, कभी कभी नहीं, सदा आपके ऑर्डर में रहे। स्वप्न में भी सेकंड मात्र भी हलचल में न आए। हाँ? मन मालिक को परवश नहीं बनाए। परवश आत्मा की निशानी है। उस आत्मा को उतना समय सुख, चैन, आनंद की अनुभूति चाहते हुए भी नहीं होगी। ब्राह्मण आत्मा कभी किसी के परवश नहीं हो सकती, अपने कमजोर स्वभाव संस्कार के वश भी नहीं होगी। तो बाबा क्या बता रहे हैं? परवश आत्मा की निशानी बता रहे हैं। अभी एकाग्र शक्ति के बारे में बताया बाबा ने, अब परवश की निशानी बताते हैं। वो आत्मा सुख, चैन, आनंद की अनुभूति नहीं कर सकती है, क्योंकि वो परवश है। कमजोर संस्कार स्वभाव, जो परवश होगा वो कमजोर स्वभाव में, संस्कार में होगा। वास्तव में स्वभाव शब्द का अर्थ है स्व का भाव। स्व का भाव, स्व का भाव तो अच्छा होता है, खराब नहीं होता। स्व का भाव, स्व कहने से क्या याद आता है? आत्मिक स्वरूप, आत्मिक स्वरूप याद आता है। हम्म तो स्वभाव अर्थात स्व प्रति व सर्व प्रति आत्मिक भाव हो। जब भी कमजोर, जब भी कमजोरी वश सोचते हो कि मेरा स्वभाव व मेरा संस्कार ही ऐसा है, क्या करूं, है ही ऐसा, यह कौन सी आत्मा बोलती है? हुँ? हुँ? क्या करूं, ये है ही ऐसा, इसका स्वभाव ऐसा है, हुँ? मेरे साथ इसका स्वभाव मैच नहीं होता। तो आत्मा क्या बोलती है? यह शब्द व संकल्प परवश आत्मा के हैं। तो जब भी यह संकल्प आए कि स्वभाव ऐसा है तो श्रेष्ठ अर्थ में टिक जाओ। अपने स्वभाव के लिए भी संकल्प चलता है कि क्या करूं, मेरा स्वभाव ऐसा है, तो बाबा कहते हैं श्रेष्ठ अर्थ में टिक जाओ। संस्कार सम, सामने आए कि मेरा संस्कार, तो सोचो सोचो क्या मुझ विशेष आत्मा के यह संस्कार हैं जिसको मेरा संस्कार कह रहे हो? हाँ, मेरा संस्कार कह रहे हो कमजोर संस्कारों को।
लेकिन मेरा संस्कार जो कह रहे हो वो कमज़ोर नहीं है। मेरा वाला संस्कार सतयुगी संस्कार है, दैवी संस्कार है, परमधाम वाली संस्कार है। मेरा कहते तो कमज़ोर संस्कार भी मेरापन के कारण छोड़ते नहीं हैं, क्योंकि यह नियम है जहाँ मेरापन होता है वहाँ अपनापन होता है और जहाँ अपनापन होता है वहाँ अधिकार होता है। तो कमज़ोर संस्कार को मेरा बना लिया तो वो अपना अधिकार छोड़ते नहीं हैं, इसलिए परवश होकर बाप के आगे अर्जी डालते रहते हैं। हम्म? छुड़ाओ छुड़ाओ, क्या अर्जी डालते हैं? हम्म? छुड़ाओ छुड़ाओ। तो संस्कार शब्द कहते याद करो कि अनादि संस्कार आदि संस्कार ही मेरा संस्कार है। हा? तो अब अपने को क्या याद दिलाना? जो अनादि संस्कार आदि संस्कार वो मेरे संस्कार हैं, ये माया के संस्कार मेरे नहीं हैं। तो एकाग्रता की शक्ति से परवश स्थिति को परिवर्तन कर मालिकपन की शक्ति की सीट पर सेट हो जाओ। मालिकपन की स्थिति की सीट पर सेट हो जाओ। योग में भी बैठते हैं, बैठते तो सभी रुचि से हैं, लेकिन जितना समय जिस स्थिति में स्थित होना चाहते हैं उतना समय एकाग्र स्थिति रहे, उसकी आवश्यकता है। तो देखो बाबा ने क्या कहा हम्म कि योग में भी बैठते हैं, बैठते तो सभी रुचि से, लेकिन जितना समय जिस स्थिति में स्थित होना चाहते हो उतना समय एकाग्र होके बैठो। जैसे संकल्प कर रहे हैं, मैं अशरीर आत्मा हूँ, अशरीरपन का अनुभव करना है, और हाँ, अशरीर की बातों को थोड़ा दोहराया, उसके बाद फिर फिर साधारण विचार चलने लगे तो टिक नहीं पाए ना। तो क्या करना है, किस बात को अंडरलाइन करेंगे? एकाग्रता को। थोड़ी देर के बाद स्वमान याद करेंगे, पहले अशरीर का सोचेंगे, फिर थोड़ी देर के बाद स्वमान याद आएंगे, याद करेंगे, फिर स्वमान हो गया, फिर दूसरा स्वमान, तीसरा स्वमान। तो मतलब एकाग्र एक में टिके नहीं अभी तक, इधर उधर। तो बाबा कहते हैं ऐसा नहीं करो, एकाग्रता में ही दृढ़ता होती है और जहाँ दृढ़ता है वहाँ सफलता गले का हार है। अच्छा, चारों ओर के अलौकिक ब्राह्मण संसार की विशेष आत्माओं को सदा श्रेष्ठ स्थिति के अनुभव की सीट पर सेट रहने वाले अनुभवियों को, सदा स्वयं के महत्व को अनुभव करने वाले, सदा एकाग्रता की शक्ति से मन बुद्धि को एकाग्र करने वाले, सदा एकाग्र शक्ति से ही दृढ़ता द्वारा सहज सफलता प्राप्त करने वाले श्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ सर्वविशेष सर्वस्नेही आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। ओम शांति। अब है अव्यक्त बाप दादा की पर्सनल मुलाकात। उड़ती कला में जाने के लिए डबल लाइट बनो, कोई भी आकर्षण आकर्षित ना करे। उड़ती कला में जाने के लिए डबल लाइट बनो। सभी अपने को वर्तमान समय के प्रमाण तीव्र गति से उड़ने वाले अनुभव करते हो। समय की गति तीव्र है वह आत्मा के पुरुषार्थ की गति तीव्र है, क्या है? हा? क्या कहेंगे? हा? सभी अपने को वर्तमान समय के प्रमाण तीव्र गति से उड़ने वाले अनुभव करते हो। समय की गति तीव्र है वह आत्मा के पुरुषार्थ की गति तीव्र है। समय आपके पीछे पीछे है या आप समय के प्रमाण चल रहे हो? समय के इंतजार में तो नहीं हो, हा? नहीं हो ना कि अंत में सब ठीक हो जाएगा, ऐसे तो नहीं सोचते ना। संपूर्ण हो जाएंगे, बाप समान हो जाएंगे, ऐसे तो नहीं है ना। हाँ, क्योंकि ड्रामा के हिसाब से वर्तमान समय बहुत तीव्र गति से जा रहा है, अति में जा रहा है। जो कल था उससे आज और अति में जा रहा है, यह तो जानते हो ना। जैसे समय अति में जा रहा है, ऐसे आप श्रेष्ठ आत्माएं भी पुरुषार्थ में अति तीव्र अर्थात फास्ट गति से जा रहे हो कि कभी ढीले कभी तेज होते हो। ऐसे नहीं कि नीचे और फिर ऊपर, हाँ, फिर ऊपर जाओ। नीचे ऊपर होने वाले की गति कभी एक रस फास्ट नहीं हो सकती। हम्म? जो देखो पहाड़ है, जैसे कई ऐसे मुश्किल रास्तों पर जाते हैं तो ऊपर नीचे करते करते उसमें स्पीड, हाँ, तेज नहीं हो पाती, हाँ, धीरे धीरे चलाते हैं गाड़ी। तो यहाँ भी बाबा कहते हैं कि हमारी स्थिति भी ऊपर नीचे होती है तो फास्ट, हाँ, वो अवस्था नहीं पा सकते। तो सदा सर्व बातों में श्रेष्ठ व तीव्र गति से उड़ने वाले हो ना।
वैसे गायन है, चढ़ती कला सर्व का भला, चढ़ती कला सर्व का भला, लेकिन अभी क्या कहेंगे, उड़ती कला सर्व का भला। हम्म? क्योंकि अभी चढ़ती कला, हाँ, सर्व का भला कहने की, कहने के लिए टाइम नहीं है। तो बाबा कहते उड़ती कला सर्व का भला। अभी चढ़ती कला का समय भी समाप्त हुआ, अभी उड़ती कला का समय है। तो उड़ती कला के समय कोई चढ़ती कला से पहुंचना चाहे तो पहुंच सकेगा क्या? नहीं ना। हम्म? देखो, आ, पहले के समय था बस है, ट्रेन है, उसमें जाते थे ज़्यादातर पैसेंजर, और आजकल तो एरोप्लेन में कितने लोग जाना आना करते हैं, हा? कितनी फ्लाइट्स बढ़ चुकी हैं। तो सदा उड़ती कला बनो। अब हमें भी हाँ, कौन सा फ्लाइट पकड़ना है? उड़ती कला का फ्लाइट पकड़ना है। मन बुद्धि से बार बार हमें जाना होगा। उड़ती कला की निशानी सदा डबल लाइट, सदा डबल लाइट। तो डबल लाइट नहीं तो उड़ती कला हो नहीं सकती। हम्म? उड़ती कला हम्म? तो बाबा कहते हैं उड़ती कला के समय कोई चढ़ती कला से पहुंचना चाहे तो पहुंच सकेगा। हम्म? पूछ रहे हैं बाबा, पहुंच सकेगा? हाँ, तो सदा उड़ती कला हो। जैसे सभी उड़ते जा रहे हैं इतनी फास्ट गति में और हम धीरे धीरे चलते गए तो कैसे उन्नति को, कैसे हम उस यात्रा में पहुंच पाएंगे? उड़ती कला की निशानी है सदा डबल लाइट। डबल लाइट नहीं तो उड़ती कला हो नहीं सकती। थोड़ा भी बोझ नीचे ले आता है, थोड़ा भी बोझ हमें आगे बढ़ने नहीं देता। जैसे प्लान, प्लेन में जाते हैं, उड़ते हैं, तो अगर मशीनरी में या पेट्रोल में ज़रा भी कचरा आ गया तो क्या हालत होती है? उड़ती कला से गिरती कला में आ जाते हैं। इसलिए हाँ, प्लेन में जाने के लिए पहले कितना चेकिंग होती है, हम्म, बिल्कुल उसका सेफ्टी सारा ध्यान रखते हैं, तब उड़ाते हैं। तो यहाँ भी हमें अपनी स्थिति के लिए कितना ध्यान रखना होगा कि मेरी स्थिति ऊंची अवस्था में पहुंच गई तो उसको नीचे नहीं लाना है। तो ज-, यहाँ भी अगर किसी भी प्रकार का बोझ है, चाहे अपने संस्कारों का, चाहे वायुमंडल का, चाहे किसी आत्मा के संबंध संपर्क का, कोई भी बोझ है तो उड़ती कला से हलचल में आ जाते हैं।
तो कहेंगे वैसे तो मैं ठीक हूँ, लेकिन ये कारण है ना, इसलिए ये संस्कार का, व्यक्ति का, वायुमंडल का बंधन है। क्या कहेंगे मन में? ऊपर तो कहेंगे हाँ आप कैसे हो, बहुत अच्छे हैं, ठीक है, लेकिन अंदर क्या कारण चलता है कि संस्कार का, व्यक्ति का, वायुमंडल का कोई बंधन है। लेकिन कारण कैसा भी हो, क्या भी हो, तीव्र पुरुषार्थी सभी बातों को ऐसे क्रॉस करते हैं जैसे कुछ है ही नहीं। हम्म, जैसे कुछ है ही नहीं। मेहनत नहीं, मनोरंजन अनुभव करेंगे। मेहनत नहीं, अनुभव। तो ऐसी स्थिति को कहा जाता है उड़ती कला। तो उड़ती कला है या कभी-कभी नीचे आने का है, हम्म? चक्कर लगाने का, हम्म? चक्कर लगाने का दिल हो जाता है, कहीं भी लगाव नहीं हो, जरा भी कोई आकर्षण आकर्षित ना करे। रॉकेट भी तब उड़ सकता है जब धरनी के आकर्षण से परे हो जाए, नहीं तो ऊपर उड़ नहीं सकता, ऊपर उड़ नहीं सकता, न चाहते भी नीचे आ जाएगा। तो कोई भी आकर्षण ऊपर नहीं ले जा सकती, संपूर्ण बनने नहीं देगी। हाँ? तो ये सारे स्वभाव, संस्कार, व्यक्ति, वायुमंडल, हम्म, जो जो ये बंधन है, हम्म, संपूर्ण बनने नहीं देगी। इसलिए बाबा कहते बच्चे क्या करो, डबल लाइट बनो। तो चेक करो संकल्प में भी कोई आकर्षण आकर्षित ना करे, सिवाय बाप के और कोई आकर्षण नहीं है। पांडव क्या समझते हैं? ऐसे तीव्र पुरुषार्थी बनो। हाँ? बनना, बनना तो है ही ना, कितनी बार ऐसे बने हो, अनेक बार बने हो, अनेक बार बने हो। हाँ? बाबा देखो कितना इजी करते, हम मुश्किल समझते हैं, बाबा बिल्कुल नहीं हो सकता, बहुत मुश्किल है। बाबा कहते हैं बच्चे अनेक बार बने हो ना, हम्म? आप ही बने हो या दूसरे बने हैं, आप ही तो बने हो। तो नंबर वन में तो नहीं आना है ना, नंबर, नंबर वार में तो नहीं आना है ना, नंबर वन में आना है ना। हम्म? तो माताएं क्या करेंगी, हम्म? क्या करेंगी माताएं? नंबर वन या नंबर वार भी चलेगा, 108 नंबर भी चलेगा, हम्म?
तो 108 नंबर बनेंगे कि पहला नंबर बनेंगे? हम्म, बाबा और क्लियर कर रहे हैं। अगर बाप के बने हैं, अधिकारी बने हैं तो पूरा वर्षा लेना है या थोड़ा कम? हुँ? क्या करेंगे? फिर तो नंबर वन बनेंगे ना। दाता फूल हाँ फूल दे रहा है और लेने वाला कम ले रहा है तो क्या कहेंगे? क्या कहेंगे? भाई दाता तो फूल दे रहा है और बच्चे जो ले रहे हैं वो बहुत कम ले रहे हैं, तो क्या होगा? तो नंबर वन चाहे एक ही हो, लेकिन नंबर वन डिवीजन तो बहुत है ना। देखो नंबर वन बनना और नंबर वन की डिवीजन में आना, दोनों में अंतर है। तो सेकंड में नहीं आना है, लेना है तो पूरा लेना है, अधूरा लेंगे तो अधूरा लेने वाले तो पीछे पीछे बहुत आएंगे, उनकी कोई हाँ मायने नहीं रखता, लेकिन आपको पूरा लेना है, आपको पूरा लेना है। सभी सभी पूरा तो पूरा लेंगे ना सभी, हाँ? सभी पूरा लेने वाले हो या थोड़े में राजी होने वाले हो? जब खुला भंडार है और अखूट है तो कब क्यों कम क्यों लें? बेहद है ना। हद हो, हद हो कि आठ हजार इसको मिलना है, दस हजार इसको मिलना है, तो कहेंगे भाग्य में इतना ही है। हुँ? क्या कहेंगे? भाग्य में इतना ही है, लेकिन बाप का खुला भंडार है, अखुट है, जितना लेना चाहे ले सकते हैं, फिर भी अखुट है। अखुट खजाने के मालिक हो, बालिक सो मालिक, बालक सो मालिक। तो सभी सदा खुश रहने वाले हो। हुँ? तो सभी सदा खुश रहने वाले हो ना, कि थोड़ा थोड़ा कभी दुख की लहर आती है। दुख की लहर स्वप्न में भी नहीं आ सकती, दुख की लहर स्वप्न में भी नहीं आ सकती। संकल्प तो छोड़ो, लेकिन स्वप्न में भी नहीं आ सकती। इसको कहा जाता है नंबर वन। तो क्या कमाल करके दिखाएंगे? सभी नंबर वन आकर दिखाएंगे ना।
दिखाएंगे ना। तो वैसे भी दिल्ली को दिल कहता है, दिल कहते हैं, तो जैसा दिल होगा वैसा शरीर चलेगा। जैसा दिल होगा वैसा शरीर चलेगा। आधार तो दिल होता है ना। दिल है दिलाराम की दिल, दिल है दिलाराम की दिल। तो दिल की गद्दी यथार्थ चाहिए ना, नीचे ऊपर नहीं चाहिए। तो नशा है ना कि हम दिलाराम का दिल हैं। देखो बाबा कितना हमें नशा चढ़ाते हैं, हा? दिल्ली वाले दिलाराम के दिल में। तो अभी अपने श्रेष्ठ संकल्पों से स्वयं को और विश्व को परिवर्तन करो। संकल्प किया और कर्म हुआ, ऐसे नहीं सोचा तो बहुत था, सोचते तो बहुत है लेकिन होता बहुत कम है। वे तीव्र पुरुषार्थी नहीं हैं जो सोचेंगे बहुत और करेंगे बहुत कम, ऐसा नहीं। तीव्र पुरुषार्थी अर्थात संकल्प और कर्म समान हो तभी बाप समान कहेंगे। खुश हैं और सदा खुश रहेंगे, यह पक्का निश्चय है ना कि खुश रहने वाले ही खुश नसीब हैं। हाँ, खुश रहने वाले ही खुश नसीब हैं। यह पक्का है या थोड़ा थोड़ा कच्चा हो जाता है? कच्ची चीज़ अच्छी लगती है, अच्छी लगती है कच्ची चीज़। हाँ, पक्के को पसंद किया जाता है, तो पूरा ही पक्का कर रहना है। देखो फल अगर कच्ची हो तो पसंद नहीं आता और पकी हुई हाँ मीठा रहता है, अच्छा रहता है। तो रोज़ यह पाठ पक्का करो कि कुछ भी हो जाए खुश रहना है और खुश करना है। कुछ भी हो जाए खुश रहना और खुशी बांटना है। अच्छा, और कोई खेल नहीं दिखाना या खेल दिखाना और और खेल नहीं करना, और और खेल नहीं करना। अच्छा, वरदान है आज का वरदान ध्यान से सुनेंगे। भाग्य और भाग्य विधाता बाप की स्मृति में रहे, भाग्य बांटने वाले फ्राक दिल महादानी भव। भाग्य और भाग्य विधाता बाप की स्मृति में रहे, भाग्य बांटने वाले फ्राक दिल महादानी भव।
भाग्य विधाता बाप और भाग्य दोनों ही याद रहे, तब औरों को भी भाग्यवान बनाने का उमंग उत्साह रहेगा। जैसे भाग्य विधाता बाप ब्रह्मा द्वारा भाग्य बांटते हैं, ऐसे आप भी दाता के बच्चे हो, भाग्य बांटते चलो। वे लोग कपड़ा बांटेंगे, अनाज बांटेंगे, कोई गिफ्ट देंगे, लेकिन उससे कोई तृप्त नहीं हो सकते। हाँ, भगवान वाच कि इन चीज़ों से तृप्त नहीं हो सकते। आप भाग्य बांटो तो जहाँ भाग्य है वहाँ सब प्राप्तियाँ हैं। ऐसे भाग्य बांटने से, हाँ, भाग्य बांटने में फराक दिल बनो, श्रेष्ठ महादानी बनो, सदा देते रहो। स्लोगन, जो एक नामी रहते और एकानामी से चलते वही प्रभु प्रिय है। जो एक नामी रहते और एकानामी से चलते वही प्रभु प्रिय है, वही प्रभु प्रिय है। अच्छा, ओम शांति, ओम शांति।